पाकिस्तान के बालाकोट में भारतीय वायुसेना की एयर स्ट्राइक के बाद से दोनों देशों के बीच में तनाव बढ़ गया है। पाकिस्तान इस वक्त बुरी तरह बौखलाया है। वो कल से ही सीज फायर का उल्लंघन कर रहा है और वहीं अभी अभी सुबह सुबह खबर आई है कि पाकिस्तान का एक विमान ने भारतीय वायु सीमा का भी उल्लंघन करने की कोशिश की और घुसपैठ करने की कोशिश की। ये आ, आ, पाकिस्तान का लड़ाकू विमान Rajouri के Naushera सेक्टर में देखा गया था। इस बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ अमीन जी मौजूद हैं। अमीन जी, क्या खबर है आपके पास?
नहीं, खबर तो जो आप कह रही हैं वो ये एकदम पुख्ता है, जिसको भारतीय एयरफोर्स ने, लड़ाकू विमानों ने उसको जो है वापस जो है उसी रास्ते से पीछे जो है ढकेलने में कामयाब कामयाब हुए हैं भारतीय एयरफोर्स हुई है। और उस उसके बाद से थोड़ा सा सीमा पे आपको भी मालूम है, हमको भी मालूम है कि जो है मुजफ्फराबाद और बालाकोट और चकोटी में जो भारतीय एयरफोर्स ने जो एक बेहतरीन कमाल किया था और आतंकवादियों के कैंप को जो नेस्तानाबूद किया था, उसके उसके बाद से सीमा सीमा पे तो एक तरह से तनाव तनाव बढ़ा हुआ है और दिल्ली में, इस्लामाबाद में हर जगह जो है एक जो है बैठकों का दौर चल रहा है। उसके बाद से जो है जैसे ही सुबह Rajouri के Naushera में जो है भारतीय एयरफोर्स ने पाकिस्तानी लड़ाकू विमान को वापस जो है फिर जो है खदेड़ा, उस उसके बाद से जो है काफ़ी जो है गतिविधियां देखी जा रही है वहाँ पे सीमा से सटे हुए इलाकों में, जैसे पंजाब में, राजस्थान में और Jammu-Kashmir में। Jammu-Kashmir की अगर हम बात करें तो लेह, जम्मू, श्रीनगर, पठानकोट पे जो है हाई अलर्ट की बात की जा रही है। विमानों की आवाजाही पे जो है रोक लगा दी गई है एक सुरक्षा कारणों से। और ये भी कहा जा रहा है, सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि सभी यात्रियों की जो है टिकट जो है रद्द कर दी गई है। और जो है और भी जो चीज जो चीज़ें देखने को मिल रही है, इस इससे ये बातें तय मानी जा रही है कि दोनों तरफ से जो सीमा पर जो है काफ़ी बड़ा तनाव देखा जा रहा है।
जी, पाकिस्तान बहुत बुरी तरह बौखलाया हुआ है। हालांकि हालांकि अमेरिका ने भी अभी विदेशी मंत्रालय ने स्पष्ट कर दिया है कि पाकिस्तान पहले अपनी ज़मीन का आतंकवाद खत्म करे। अमेरिका ने एक बार फिर से सीआरपीएफ के जवानों पर जो हमला हुआ था उसका उसकी निंदा की है और बावजूद उसके पाकिस्तान अपनी हरकतों से बाज बा, बाज नहीं आ रहा है। पूरे विश्व में वो अलग थलग पड़ गया है, उसके बावजूद वो इस तरह के भारत की सीमा में घुसने की कोशिश कर रहा है। किस तरह से देख रहे हैं आप?
नहीं नहीं, ये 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 चीज़ें तो पूरी विश्व बिरादरी इस बात को जानती है कि ऐसा है और जो है पाकिस्तान के तरफ से ही इस तरह की वो चीज़ें हो रही है और सारी जो गलत गतिविधियां हैं भारत में आतंकवाद और इस तरह को फैलाने का काम जो है पाकिस्तान ही करता है और उसी का हमने जो है जवाब दिया था। जो परसों जो घटना हुई थी रात को साढ़े तीन बजे, वो हमने उसी बात पे किया। लेकिन जो अभी अभी जो इसमें जो डेवलप हुआ है वो हम जो है अपने अपने दर्शकों को ये बात बता रहे हैं कि पाकिस्तानी लड़ाकू विमान जो है भारत में घुसे थे Naushera में और उसके बाद से भारतीय विमानों ने उसको फिर वापस जो है पीछे खदेड़ दिया है और एक एहतियातन जो है काफ़ी जो है जो है सुरक्षा बढ़ती जा रही है और एहतियात बढ़ते जा रहे हैं। उसके उसके बीच और भी दो चीज़ें डेवलप हुई है, वो मैं अपने दर्शकों को बता दूं। एनएसए के साथ गृह मंत्री की जो बैठक हो रही है उसमें सभी डीजीपी, सीआरपीएफ के डीजीपी, सीआईएसएफ के डीजीपी और सीआरपी के डीजीपी सभी के सभी के साथ गृह मंत्री एक बैठक कर रहे हैं। सुबह भी एक बैठक हुई है एनएसए के साथ और तीनों सेनाओं के साथ जो है गृह मंत्री बैठक की। तो काफ़ी जो है गतिविधियां जो है भारत और भारत जो है पाकिस्तान पे नज़र बनाए हुए है और सभी जो अर्धसैनिक बल हैं जो अभी मैं बता रहा था उनके डीजी के साथ बैठक हो रही है कि कैसे हालात को निपटा जाएगा और क्या-क्या किया जाएगा, उसकी भी एक बैठक अभी शुरू हुई है। अभी एक गृह मंत्री ने बैठक जो है खत्म की है एनएसए के साथ।
जी जी, इसके अलावा खबर ये भी है कि जो Naushera में पाकिस्तान का लड़ाकू विमान घुसा, उसने कुछ बम भी गिराए हैं। क्या कहना है, इसके कुछ अपडेट है इसको लेके?
नहीं नहीं, अभी इसके अपडेट्स नहीं आ रहे हैं, चूंकि खबर सरकार के तरफ से जब तक हम पुख्ता नहीं होगी तो इस तरह की अफवाहें चलती रहती हैं। हम अफवाहों पे कम ध्यान देते हैं, चूंकि जो खबर जब तक पुख्ता ना हो उसकी बात पे अभी कुछ कहना जो है बेमानी होगी।
तो मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि अभी थोड़ी देर पहले खबर आई थी जिस तरह से कि पाकिस्तान का लड़ाकू विमान भारतीय सीमा में घुसा, उसको भारतीय वायुसेना ने पूरी बहादुरी के साथ खदेड़ दिया है। इस बारे में और भी ज़्यादा जानकारी के लिए हम आपको आगे की जानकारी देते रहेंगे। आप बने रहिए हमारे साथ।